तीर कमान का एक इशारा अब Hyderabad की सियासी हवा को और ज़्यादा भड़काता हुआ नजर आ रहा है। अब ये तीर कमान का इशारा आखिर किया किसने है? दरअसल यहाँ पर एक शोभा यात्रा निकाली जा रही थी, रामनवमी का वक्त था, एक शोभा यात्रा निकाली जा रही थी और यहाँ पर Hyderabad से जो बीजेपी की उम्मीदवार हैं Madhavi Latha, उनकी तरफ से इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं एक इशारा किया गया है तीर कमान का, और वो जो इशारा जिस तरफ किया गया है उसके बाद से अब इस पूरे वीडियो पर बवाल हो गया है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हुआ, जिसके बाद अब इस पर सियासत गर्मा गई। ओवैसी की तरफ से, तमाम पार्टियों की तरफ से लगातार जो है सवाल उठाए गए, जिसके बाद Madhavi Latha को माफ़ी भी मांगनी पड़ी। उनकी तरफ से कहा गया कि जो वीडियो है उसका एक अंश दिखाया जा रहा है, ये पूरा वीडियो नहीं दिखाया जा रहा है, लेकिन फिर भी अगर किसी की भावनाएं भड़कती हैं, आहत होती हैं, तो मैं उसके लिए माफ़ी मांगती हूँ। अब जो है तेलंगाना पुलिस की तरफ से बाकायदा एक एक्शन लिया गया है और FIR जो है वो Madhavi Latha के खिलाफ जो है वो जारी की गई है। यानी कि यहाँ पर मुश्किलें Madhavi Latha की बढ़ती हुई नजर आ रही है, लेकिन इस विवाद के बाद से Hyderabad की जो सीट है वो और ज़्यादा हॉट होती नजर आ रही है। अब Madhavi Latha एक ऐसी प्रत्याशी जिस पर बीजेपी ने दांव खेला है, Hyderabad से एक ऐसा गढ़ जो परंपरागत सीट ओवैसी की रही है, अठारह सौ चौरासी से लेकर ओवैसी परिवार की ये परंपरागत सीट है, उनका परिवार यहाँ से जीतता आया है। उन्नीस सौ चौरासी को सलाउद्दीन ओवैसी, जो Asaduddin Owaisi के पिता हैं, वो यहाँ से जीते थे 2004 तक, और 2004 के बाद ये सीट Asaduddin Owaisi जीतते आए हैं। तो आप देखिए परंपरागत सीट है, एक आ, एक लंबी पारी जो है Asaduddin Owaisi परिवार ने इस सीट पर खेली है, और इस बार जिस तरीके से बीजेपी ने पहली बार एक महिला प्रत्याशी पर दांव खेला है वो है डॉक्टर Madhavi Latha, जो सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती हैं, बेबाक है, तेज तर्रार हैं, सनातन को लेकर, हिंदुत्व को लेकर वो हमेशा से झंडा बुलंद करती आई हैं और अपने बयानों को लेकर भी हमेशा चर्चाओं में रहती हैं। और जब से बीजेपी की तरफ से उन्हें कैंडिडेट घोषित किया गया है उसके बाद से ही Hyderabad का रण जो है वो और ज़्यादा रोचक हो गया है। अब जिस तरीके से Madhavi Latha का ये वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हुआ, वायरल हुआ, उसके बाद से बवाल तो मचना ही था। हालांकि उनकी तरफ से माफ़ी ज़रूर मांग ली गई है, लेकिन Hyderabad की सीट अपने आप में इसलिए भी खास है क्योंकि ये पहली बार है जब बीजेपी ने यहाँ से एक महिला उम्मीदवार को चुनावी मैदान में उतारा है। और गढ़ क्योंकि ये Asaduddin Owaisi का है, अब कहीं ना कहीं तस्वीर ये निकल कर आ रही है कि जो तेलंगाना का रण है वो हिंदुत्व वर्सेस ओवैसी बनता हुआ नजर आ रहा है। अब अब Madhavi Latha आखिर हैं कौन, ये भी आपको जानना बेहद ज़रूरी। Madhavi Latha एक हॉस्पिटल की चेयरपर्सन है यहाँ पर, इसके अलावा वो एक क्लासिकल डांसर भी हैं, सामाजिक कार्य करती हैं, Hyderabad के लिए बहुत सारे काम इन्होंने किए हैं, चैरिटेबल ट्रस्ट चलाती हैं, हेल्थ केयर में काम करती हैं, और शिक्षा के लिए बहुत बेहतरीन काम माधवी लता ने किया है और यही वजह है शायद बीजेपी की तरफ से दांव खेला गया। और इससे पहले जो बीजेपी के कैंडिडेट रहे हैं उन्होंने आ, उन्हें हार का सामना करना पड़ा था और तीन लाख वोटों से वो पिछली बार Asaduddin Owaisi से हारे थे। लेकिन जब से माधवी लता चुनाव प्रचार में जुटी हुई है और Hyderabad की सीट पर बीजेपी की तरफ से उनके नाम का ऐलान किया गया है, तब से Hyderabad का रण जो है वो और ज़्यादा रोचक हो गया है। अब FIR दर्ज हो गई है, इसके बाद माधवी लता की कितनी मुश्किलें बढ़ती है या ये रण और ज़्यादा कड़ा होता है, ये तो चार जून को ही साफ हो पाएगा। लेकिन इस वक्त यहाँ पर तेलंगाना का जो रण है या दंगल है वो हिंदुत्व वर्सेस ओवैसी बनता हुआ नजर आ रहा है।